कपड़े की चौड़ाई एक साइड से हमने साढ़े बारह इंच ली है तो आपको साढ़े बारह इंच का डबल लेना है क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड किया है और कपड़े की लंबाई साढ़े नौ इंच है। कपड़े को बीच में से हम दो भागों में कट कर लेंगे। अब हम डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को फोल्ड करके हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। कपड़े को हमें यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हमारा जो दूसरा टुकड़ा है, उसमें भी हमें ऐसी लंबी सी डिजाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमारी दोनों साइड की लाइन कंप्लीट हो चली है। अब दोनों कपड़े को जोड़ने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। उस कपड़े पे हम इस वाले कपड़े को ऐसे लगाएँगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई को यहाँ पर स्टॉप करते हुए हमें कपड़े को ऐसे घुमाना है। अब हम दूसरे साइड में कपड़े को ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पर अच्छे से आपको लगा लेना है इसे और एक बराबर में इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें कपड़े में चूनट बनाना है तो चूनट को हमें यहाँ पर ऐसे तिरछी में लेना है। इसे पिन से यहाँ पे अच्छे से लॉक कर देंगे। एक साइड में हमें दो चूनट बनाने हैं तो ये देखिए दूसरा वाला चूनट भी हम तिरछी में ऐसे लेंगे और इसे पिन अप करके लॉक कर देंगे। दूसरे साइड में भी सेम स्टेप को फॉलो करते हुए सेम साइज में हम चूनट बना लेंगे ऐसे। जितना चूनट हमने पहले वाले साइड में लिया है उतना ही चूनट हमें दूसरे वाले साइड में लेना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम चूनट को पिन अप कर देंगे। अब हमें यहाँ पे चूनट को ऐसे बराबर करते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। दूसरे साइड में भी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है और नीचे की साइड से हमें चुनट के ऊपर सिलाई चला लेना है। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और जो आपका आस्तीन का साइज है वो साइज नापने के बाद आस्तीन के शेप में आपको इसकी cutting कर लेनी है। तो ये देखिए यहाँ से हम आस्तीन के शेप में cutting कर लेंगे, लेकिन आपको साइज नापने के बाद ही कट करना है। ऊपर की साइड में हमने ऐसे कट कर लिया है। अब नीचे की साइड में कट करने के लिए हम स्केल लेंगे।
यहाँ से एक बराबर में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अच्छे से आपको एक बराबर में लाइन अप कर लेना है। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो यहाँ से हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब नीचे की साइड से हम ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करने के बाद अब हमें ऊपर की साइड में चुनट के ऊपर ऐसे सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड, हमने ऊपर की साइड का डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लिया है। ऊपर की साइड का डिज़ाइन तैयार करने के बाद अब हमें नीचे की साइड का डिज़ाइन बनाना है। तो उसके लिए हमने चकोर शेप में कटा हुआ दो कपड़ा लिया है। एक कपड़े को हमें ऐसे छोटे छोटे भागों में कट कर लेना है। ऐसी हमें ढेर सारी cutting कर लेनी है। अब हमें फिंगर की मदद से कपड़े को हल्का सा गोल शेप देना है और दूसरे वाले कपड़े के बीच में हमें यहाँ पर लगाना है ऐसे। अब हम इसे रोलिंग करते हुए अच्छे से धागे की मदद से लॉक कर लेंगे। तो ऐसे हम धागे को यहाँ पे लपेट देंगे अच्छे से टाइटली और इसे लॉक कर देंगे। इसे लॉक करते हुए अब हम यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। तो फ्रेंड, आपको ऐसी पोतली वाली डिज़ाइन ढेर सारी बनाकर तैयार कर लेनी है, जो कि हमने तैयार कर ली है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई छः इंच है और कपड़े की लंबाई आस्तीन की चौड़ाई के बराबर है। कपड़े पे हमें इस्त्री की सहायता से ऐसे बकरम को चिपका देना है। अब हमें कपड़े के बीच में पोतली वाले डिज़ाइन को यहाँ पर लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो थोड़ी थोड़ी दूरी पे आपको पोतली वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाते जाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें इसमें एक और डिज़ाइन को ऐड करना है। उसके लिए हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई साढ़े आठ इंच है और कपड़े की लंबाई हमारी आस्तीन की चौड़ाई के बराबर है। तो कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है कपड़े के ऊपर।
अब हम यहाँ पे धागे को कट करेंगे। फिर से हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और पहले वाले लाइन के बगल में हमें फोल्ड करके लगाना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको चार पांच बार कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में ऐसी सीधी लाइन चला लेनी है, जिससे हमारा बहुत ही खूबसूरत सा डिजाइन बनकर इजीली तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने ऐसी चार लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेनी है। दोनों साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। अब हमें डिज़ाइन को यहाँ से फोल्ड करना है, तो ऐसे हम डिज़ाइन को अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। डिज़ाइन को फोल्ड करने के बाद अब हमें चौकोर शेप में कटा हुआ ढेर सारा कपड़ा लेना है। कपड़े को हम फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए ऐसे हम लगाएंगे यहाँ पर। अब हम यहाँ पे सीधी सिलाई चला लेंगे। दूसरे कपड़े को भी फोल्ड करेंगे। पहले वाले डिजाइन में ज्वाइंट करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हमें कपड़े को फोल्ड करते हुए सारे डिजाइन को एक दूसरे में ज्वाइंट करते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। अब हमें इस डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का कपड़ा। इसे उल्टा करते हुए हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए ऐसे हमने दोनों डिजाइन को एक दूसरे में ज्वाइंट कर दिया है। अब किनारे की साइड से हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करने के बाद अब हमें डिजाइन में बटन लगाना है। तो अगर आपको बटन बनाने नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। डिजाइन में हमें तीन बटन लगाने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने यहाँ पर तीन बटन लगा लिए हैं डिजाइन में, जिससे हमारा डिजाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ। Thanks for.